अपना ब्रेकप हो जाने के बाद एक लड़की को सूपर पावर मिल दिया जिसो टाइम को स्टॉप कर सकता है टाइम स्टॉप करकर लोगों के साथ वो कुछ भी कर सकता था अगर आपको वीडियो अच रखता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा बीना किसी तरीके एकस्प्लेशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ड होते हम हमारे में क्यारेटर बेन का प्रेकप देख सकते हैं जिस लड़की से उसका प्रेकप हो रहा था सूजी कि उसकी फर्स गल्फेंट थी उसके साथ बिताय हर पल उसे याद आ रहे थे वो अनर करता है कि उसका प्रेकप हुआ कैसे एक पल में तो एक साथ थे एक दुसरे को आई लवे पूल रहे थे और नेक्स्ट वीक सूजी किसी और के साथ थी तो शायद उसको भी आई लवे पूल रहे होगी पर इसका कोई भी मिनिंग नहीं है बेन के फ्रेंड का नाम था शौन शौन उसे समझाने की कोशिश करता है उसे सिर्फ एक बेटर आप्शन मिल गया इसी वज़े से उसके पास हो चलीगे उसके बारे में तुम्हें जादा सोचना नहीं चाहिए तुम किसी ब्यूटिफुल से लड़की को टेट करो फिर सुजी को जेलस लगेगा और तुम्हारे पास हो वापस आ जाएगी शौन का लड़कियों के साथ एक्सपिरियंस बहुत ही घटिया था हर लड़कियों से मार कर चली जाती थी तो उसके एड़वाइस बेन नहीं ले सकता शौन आर्टिस बनना जाता है जब भी उसकी ड्राइंग लास होती थी तो हमेशा लड़कियों कोई ड्राउ करता था हमेशा उसे सुजी की याद आती रहती थी एक रात उसने उसे कॉल किया उसने पूछा कि क्या हम फिर से एक साथ रह सकते हैं सुजी ने उसे मना कर दिया वो दिन रात अपने बेड में पड़ा रहता था सुजी के जाने के बाद जैसे उसको ऑक्सिजन चला गया था स्लोली स्लोली उसकी नीन भी चली के उसने सोने का बहुत ट्राइ किया पर फिर भी वो कर नहीं पाया वहाँ पर नोटिस देखता है कि उन्हें काम करने के लिए स्टाफ की जरुवत थी बेन को नीन नहीं आती तो आठ एक्स्टा गंटे पिताने के लिए यहाँ पर वो जॉब कर लेता है वहाँ कि जब मैनेजर को उसने देखा तो मैनेजर पहले फुटबॉल का प्लेयर हुआ करता था अब यहाँ का मैनेजर है यह देखकर बेन रियलाइज करता है कि लाइफ इसी तरीके से बहुत फास्ट गुजर जाएगी पर इसके लिए उग कुछ कर भी नहीं सकता बेन के साथ एक लड़की काम करती थी इसका नाव था शैरन बेन ने नोटिस किया कि उसका मैनेजर शैरन के साथ बहुत ही अजीब तरीके से पेश आता है शैरन कोई बात अंकमफरड़ेब लगती है अपना जॉब करते हुए बेन ने हमसे कहा कि हाँ सुपर मार्केट में टाइम बहुत ही स्लू ली जाता है इसको जरा फास्ट करने के लिए हम एंपलोईज अलग-अलग चीज़े करते है हर एक की अलग-अलग मेथड है जैसे शैरन कभी भी टाइम नहीं देखती है जब वो बहुत देखते है तो टाइम बहुत ही स्लू गुजरता है इस वज़े से हमेशा उसे कवर अप करकर रखती है यहां काम करने वाले उसके और दो फ्रेंड से पैरी और मैट यह हमेशा एक दुसरे के साथ गेम्स केलते रहते है कभी यह शॉपिंग मॉल में रेस लगाते है तो कभी लड़कियों के सामान में कुछ अलग सी चीज़े रख देते है इसी तरीके से हर कोई टाइम पास करता था और बेनने का मेरा तरीका कुछ अलग ही है जब उसका ब्रेक अब हुआ तो उसके लिए टाइम गुजारना बहुत ही हाड़ था तो एक सुपर पावर उसमें आके यह सुपर पावर थी टाइम को स्टॉप कर पाने की वो अपनी पावर से सब को स्टॉप कर देता और सारी चिज़े घुमने लग जाता सुपर मार्केट की सारी ब्यूटिफुल लड़कियों को नोटीस करता था उसे लगता है कि लड़कियों में अलग से ही पावर होती है वो जब छोटा था तो एक फॉरें स्टॉटरर उनके घर में रहने के लिए आई हुई थी वो बहुत ही ब्यूटिफुल थी वो हमेशा उसे ही देखता रहता था बेन जब यह टाइम स्टॉप करता था तो हमेशा लड़कियों की न्यूट ड्राइंग करता था उसने एक नॉवल में पढ़ा था कि लड़कियों को पेंटर के साथ अफेर करना अच्छा लगता है क्योंकि उनकी ब्यूटि जैसी है वैसे हो देख सकते है ऐसे भी बेन ड्राइंग करते हो अपना टाइम गुजरता था और जब वो अनपॉस करता तो बहुत सारा टाइम गुजर जाता अगले दिन बेन से मिलने के लिए उसका फ्रेंड शौन आया शौन को पता था कि अब भी बेन अपने इस गर्फरेंड के बारे में सोच रहा है वो उसे कहता है तुम्हें जल से मुवाण करना चाहिए शौन हमेशा उसे यही बात कहता रहता है तो इस मुवमेंट को भी वो पॉस कर देता है एच वन में बेन और शौन यह पचपन से बहुत अच्छे फ्रेंड था है जब शौन की मदर घर से चली जाती तो दोनों मिलकर न्यूड मैगजिन्स देखते है एक दिन जब दोनों देख रहे थे शौन की मदर वापस आके वो इन दोनों की फ्रेंड्शिप को अलग ही समझती है आज शौन बेन से कह रहा था तो मैं स्ट्रिप कलब विगरा मेरे साथ चलना चाहिए सुनकर बेन को अपने बच्पन का एक किसा याद आता है उनकी स्ट्रीट पर एक लड़की थी जो पैसो के लिए न्यूड होती थी इस सारे फ्रेंड्श लाइन लगा कर उसे मिलने के लिए जाते थे इसके बाद हम देखते है अगले दिन बेन और शेरन की नजरों से नजरे मिली थी लॉकर रूम में शेरन को जरा भुक लगी थी तो बेन का सैंविच मांग लेती है सैंविच का पिकल शेरन के गाल पर लग गया था जैसे कि बॉल वोड मुवीस में होता है वैसे एक रोमेंटिक सा इनका मुमेंट हुआ ये मुमेंट बेन जाने नहीं देना चाता था इसे फ्रीज करकर रखना चाता था पर शेरन चली के तो कुछ भी कर नहीं पाया उसे अच्छा लग रहा था कि सुजी से मुवान करकर अब वो शेरन को लाइक करने लग गया है ति भी उसके फ्रेंड ने डिसकस कर रहे थे मैट कहता है आज मैंने शेरन को टेट के लिए पूछा मैट इसके लिए बहुत एक्साइटेड था पर भी इनको बहुत भुरा लगता है बेनम से कहता है हमेशा मेरे साथ ऐसे चीज़े होती रहती है तो जिसको भी लाइक करता है उसे दूर चले जाते है वो जब छोटा था तो अपनी टीचर को लाइक करता था पर टीचर के साथ कुछ भी हो नहीं सकता उसकी और एक लास्मेट थी जिसको बहुत लाइक करता था एक दिन उस लड़की का एक्सिडेंट हो गया उसके प्लास्टर पर हर कोई ग्राफिटी बनाता था बेन हमेशा उसे देखता रहता तो उस लड़की ने उसे अप्रोच किया बेन ने भी अपनी सिगनेचर उस प्लास्टर पर बनाई जब उस लड़की का प्लास्टर निकला तो उसका पूरा हाथ हेर से भर गया था सब लोग उसे चिडाने लग गए वो अकिली पढ़ गई थी तो बेन उसके पास आकर बेटा कहा कि तुम जैसी हो वैसे ही ब्यूटिफूल हो इसके बाद एक girlfriend boyfriend बन गए थे एक दिन बेन ने उसे स्कूल के पीछे बुला है उसके पास आये और पुछती है क्या तुम मुझे किस करना चाहते हो बेन कहता है कि हाँ पर कल तुम मुझे यहां मिलना कल स्कूल में कोई भी नहीं होता कल holiday था तो उन्हें कोई भी disturb नहीं करता अगली दिन Ben ने उसका बहुत वेट किया पर वो आई ही नहीं बाद में उसे पता चला कि उस लड़की का ट्रांसपर हो गया है फिर इसे हम प्रेजन में देखते हैं कि Ben और Sean बात कर रहे थे Ben ने Sharon के बारे में Sean को बता है पर वो ये भी कहता है Matt और Sharon आज मूवी देखने के लिए जाने वाले है Sean ने का कि वो सिर्फ as a friends मूवी देखने के लिए जा रहे होंगे उनके बीच में कुछ है ऐसा कमपल सीरी नहीं पर जब next day Ben काम पर जाता है तो Matt अपने friends से Sharon के बार में पात कर रहा था वो बता रहा था कि वो और Sharon कल रात intimate हुए Ben का दिल तुच जाता है इसे moment पर उनके manager उनके पास आए कहते है मेरे एक old friend के साथ मैंने bet लगाई थी उसके team के साथ हम सब को मिलकर football खेलना है इस football match पर Matt को support करने के लिए Sharon भी आई हुई थी इन में से किसी को भी football कलना आता नहीं था तो बहुत ही बुरी तरीके से हार रहे थे opposite team के 26 goal हो गए थे वो अनके 0 ही थे Ben को bore होने लग जाता है तो time को फिर से उसने stop कर दिया Ben हम से कहता है मुझे हमेशा यहाँ पर बहुत ही जादा safe लगता है कोई भी उसे disturb नहीं कर सकता वो cafeteria में गया तो अचानक से उसे कुछ आवाज आई वो असपास देखने लग जाता है एक आदमी unfreeze होकर वहाँ से भाग गया Ben सिर्फ अकिला नहीं है जो time stop करकर घूम फिर सकता है घूम फिर कर Ben फिर से मैच में वापस आया इनका last goal था तो Matt ने जोर से football को kick किया तो manager की ना को तोड़ देता है वो से hospital लेकर गया Ben को कहकर जाता है कि Sharon को घर छोड़ देना Ben और Sharon फिर coffee के लिए आए Ben Sharon से पुछता है कि तुम और Matt डेट करे हो Sharon ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है हम सरफ as a friend से movie देखने के लिए गए हुए थे Ben को एबात सुनकर अच्छा लगा Sharon का एक boyfriend था उसे breakup किये हुए उसे 6 मेने कुजर चुके है Ben भी अपने breakup के बार में उसे बताता है एक दूसरे को और भी जान लेते है Sharon ने कहा कि night way में Spanish सीखती हूँ उसे अलग-अलग places घुमना है वहाँ के लोगों के बार में जान लेना है Spanish सीखने के बाद शायद उस पेन में जाकर वहाँ पर teach करेगी उसे South America भी बहुत अच्छा लगता है तो वहाँ पर भी जाना चाहती थी वो बेन को उसके dreams के बार में पूछती है बेन ने कहा कि मुझे draw करना बहुत अच्छा लगता है शायद एक दिन उसकी भी art gallery में exhibition होका Sharon ने कहा कि मैं हमेशा एक artist से मिलना चाहती थी वो world की किसी भी चीज में beauty देख सकते है Sharon फिर बेन से पूछती है क्या उस राद तुम मेरे साथ चलोगे में इसके लिए हा कहता है ये इन दोनों की एक official date थी manager ने बेन को बुला कहा कि बड़े पर एक surprise टीपर भी होनी चाहिए इसका इंतजाम तुम करोगे बेन को पता नहीं था कि वो कैसे करेगा पर वो Sean की help लेता है Sean को इन सब चीजों के बारे में बहुत ही अच्छी knowledge होती है उसे एक pub में वो लेकर गया वो एक लड़की से बात करते है पर उस लड़की ने कहा कि मैं उस रात बहुत ही busy हूँ मेरे एक friend को वहाँ पर मैं भेज दूँगी कल रात के बाद Ben को हर जगा पर Sharon ही दिख रही थी वो time को stop करकर हमेशा उसे ही draw करता ऐसे कुछ दिन बीट गये और कल manager का पड़्टे था Sharon Ben से पुछती है क्या तुम अब भी मेरे साथ date पर चलना चाहते हो Ben कहता कि of course चलना चाहता हो जाते वक्त Sharon Ben को properly किस कर कर गए इतने दिन तो Ben को नीन नहीं आई थी पर आज रात वो बहुत सोया उटने के बाद उसे एक art gallery से call आता है Ben के pictures उन्हें बहुत अच्छे लगे थे और उसे मिलने के लिए बुलाया हुआ था Ben इसके लिए बहुत ही excited हो जाता है पर इस सिर्फ उसके friend Matt और Barry उसका मज़ा ले रहे थे रात में बहुत ही अच्छे से ready होकर वो Sharon के पास बहुचा वो Sharon को अपने art की good news बता देता है उसे भी बहुत अच्छा लगता है यह दोनों फिर party में आए पर Ben यहाँ पर सुजी को देखता है party में इन्होंने order की हुई स्टीपर भी आई हुई थी यह वही स्टीपर थी जो Sean और Ben बचपन में देखने के लिए जाय करते थे Sean मोके का फायदा उठा कर उसे date के लिए पूछ लेता है तो वहाँ पर सुजी पी थी सुजी को Ben को Sharon के साथ देखकर ज़रा बुरा लगा था वो realize करती कि Ben उसके लिए perfect था तो उसे फिर से पाना चाहती थी Ben उसमें कोई भी interest नहीं दिखा था इसे के parallel में हम देख सकते हैं manager Sharon से बात करने लग गया उसे हरास करने लग जाता है तो Sharon इस पर गुस्सा आओके और यहां से निकलने लग गे उसने जब उपर Ben और सुजी को देखा तो उसी moment पर सुजी Ben को किस कर रही थी अगली moment पर Ben ने उसे जटक दिया था पर Sharon ने देखा ने वो गुस्से हमें यहां से चली गे Ben रियलाइस करता है कि Sharon को क्या लगा होगा उसने time को stop कर दिया सोचा कि ओ Sharon को क्या बताएगा पर कुछ भी हो सोच नहीं पाता ऐसे उसने दो दिन तक time को stop करकर रखा था अनपॉस करने के बाद भी हो Sharon को मना नहीं पाता उसे मिलने के लिए क्या पर Sharon उसकी कुछ भी बात नहीं सुनती उसे फिर से नीन अनब बन हो जाता है जैसे हमने पहले देखा था कि Ben के friends ने उसे प्रैंक कॉल करकर एक art gallery में मिलने के लिए बुलाय हुआ है तो Ben actual में अपना साब art लेकर उस art gallery में चला जाता है वहाग एजन्ट जो उसने बात की तो उसकी कोई भी appointment नहीं थी पर एजन्ट उसकी drawing देख लेता है उसे drawings बहुत ही पसंद आई वो Ben को opportunity देते है और अब उसका एक art show होने वाला था इसका invitation Ben शारन को देखर आता है इस exhibition ने शारन की Ben ने जो भी drawings बनाई थी सिर्फ यहीं लगाई हुई थी यह सब कुछ बहुत ही beautiful था Ben से एक art के agent बात करने लगी कहती है मुझे तुम्हारी drawings बहुत ही पसंद आई वो New York से थी तो उसे बहुत बड़ी opportunity दे सकती थी बात करते हुए Ben ने notice क्या कि Sharon भी यह show देखने के लिए आई हुई है यह art agent उसे पूछ रही थी कि future में तुम क्या करना चाहोगे Ben कहता है कि मुझे South America में जाकर travel करकर drawing करनी है actual में Sharon का dream था कि उसे South America में travel करना है तो Ben भी उसी के साथ travel करकर draw करना चाता था Sharon उसकी सारी drawings देखकर Ben को maaf कर देती है Ben फिर से उसे sorry कहता है पर Sharon ने कहा कि painting देखकर मैं सब कुस समझ गई हूँ Ben ने पुछा कि क्या तू मुझे पर trust करती हो Sharon ने कहा कि हा करती हूँ Sharon को उसने आग बंद करने के लिए कहा उसे kiss करता है और उसी moment पर उसने time को stop कर दिया अब जब time stop हो गया था तो Ben के साथ Sharon भी आसपास घुम सकती थी बाहर snow गिरा था तो Sharon को Ben बाहर लेकर आए इसी में हो kiss करते है और इसी के साथ इनकी love story स्टार्ट हुई Ben हमसे कहता है लाइफ में बहुत सारे moments होते है जो ऐसे ही चले जाते है पर अगर आपको लाइफ की beauty को appreciate करना है किसी के power में पढ़ना है तो एक बार जरा रूख जाओ इस moment को appreciate करो कभी भी उन्हें जाने मनतो इसे एक beautiful message के साथ इस movie end हो जाती है अगर आप कोई वीडियो अचा लगा तो प्लीज इसे like कर दीजेगा बहुत सारे movies लेकर आते रहता हो तो प्लीज इस channel को subscribe कर दीजे और bell notification icon दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमुई के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिये